नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गजेंद्र। दोस्तों आज का जो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा गोल गले की सही तरीके से कटिंग कैसे की जाती है। तो दोस्तों मैंने बुकरम का ये पीस लिया है और बुकरम की जो चौड़ाई है यह है मेरे पास में साढ़े आठ इंच। आपको सिंपली क्या करना है, इस तरीके से बुकरम को डबल फोल्ड करना है। ये देखिएगा, जो खुले वाला हिस्सा है वो सामने की तरफ रखना है और बंद वाला रखना है अपनी तरफ, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, नीचे इस तरीके से बिल्कुल सीधा एक निशान लगाना है, ये देखिएगा इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद में जितनी भी गले की लंबाई है आपको उसका निशान लगाना है। गले की जो लंबाई है मैं रखूँगा साढ़े छः इंच। ये देखिएगा साढ़े छः इंच तो गले की लंबाई हो गई और हाफ इंच मैं एक्स्ट्रा लूँगा क्योंकि हाफ इंच ऊपर चला जाएगा जब हम शोल्डर को जोड़ेंगे। तो एक निशान मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ, इसको मैं इस तरीके से बड़ा कर लेता हूँ, ये देखिए, ठीक है दोस्तों। तो गले की लंबाई के निशान हमने लगा लिए हैं। अब आती है बात ब्रॉडनेस की, कि गले की जो ब्रॉडनेस है वो कितनी रखनी है। हर किसी की अपनी चॉइस होती है, कोई गले की ब्रॉडनेस कम पहनता है, कोई ज़्यादा पहनता है, लेकिन जो नॉर्मली जो ब्रॉडनेस होती है गले की दोस्तों वो पाँच से छः इंच के बीच में होती है। मैं इसकी ब्रॉडनेस रखूँगा छः इंच। अब छः किस तरीके से रखना है, आपको उसका जस्ट हाफ करना है जितनी भी आपको ब्रॉडनेस रखनी है। इसका जो छः इंच बन रहा है उसका मैं रख रहा हूँ हाफ, यानी कि तीन इंच। ये देखिएगा तीन इंच पे इस तरीके से एक निशान लगा दिया मैंने। एक निशान मैं यहाँ पे लगाऊंगा तीन इंच पर इस तरीके से, ठीक है। इन दोनों निशानों को अब मैं इस तरीके से मिला लूँगा, यानी कि एक बॉक्स नुमा इसकी शेप बना लूँगा मैं। ये देखिएगा इस तरीके से। यदि आपके पास में शेप पट्टी नहीं है तो आप इंची टेप से भी इस तरीके से शेप यानी कि निशान लगा सकते हो इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों बॉक्स मैंने बना लिया है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि जो गोल गला होता है काफ़ी सारे तरीके से कट किया जाता है, हर किसी का अपना एक तरीका होता है, लेकिन मैं आपको सबसे सिंपल तरीका बताऊंगा। बिगिनर्स के साथ में क्या बड़ा प्रॉब्लम होती है, प्रॉब्लम क्या होती है, यहाँ पे जो गोल वाली शेप होती है वो सही तरीके से नहीं बन पाती। तो उसका मैं सोल्यूशन बताऊंगा क्या करना है आपको। आपको सिंपल ही करना क्या है, ऊपर वाला जो निशान है यहाँ से साढ़े चार इंच की दूरी पर इस तरीके से आपको एक निशान लगाना है, ठीक है। और यहाँ से आपको पौन इंच रखना है, ये देखिएगा एक निशान आपको रखना है पौन इंच पर इस तरीके से, ठीक है। अब इसके दोस्तों दो तरीके हैं, या तो आप यहाँ से इस तरीके से राउंड में शेप देते हुए यहाँ पे मिला दो। यदि आपको प्रॉब्लम होती है गोल शेप नहीं दी जाती तो आप एक कटोरी लीजिएगा या फिर प्लेट लीजिए और इस तरीके से रखिए उसे। ये देखिए जिस तरीके से मैं रख रहा हूँ इस तरीके से देखिएगा, यहाँ से भी और यहाँ से भी। देखिए यहाँ से थोड़ा नीचे है और ये बिल्कुल बराबर है, तो आपको इस तरीके से इसमें शेप बनानी है, हल्का सा नीचे लेके। ये देखिए यहाँ से भी बराबर है और यहाँ से भी बराबर है। अब सिंपल है क्या करना है, इसके सहारे सहारे आपको वो मार्क कर देना इस तरीके से। ये देखिए दोस्तों इसमें शेप ऑटोमेटिक आ गई है गोल वाली, ये देखिएगा, ठीक है। अब सिंपल है क्या करना है, ये वाला जो निशान है इसमें आपको कटिंग करनी है।
इस तरीके से। और जो गले के हम दोस्तों बुकरम की चौड़ाई रखेंगे वो रखेंगे पौन इंच। पौन इंच की दूरी पर आपको इस तरीके से गोलाई देते जाना है इसमें सारे सारे, देखिए इस तरीके से। तो दोस्तों देखिएगा गला मैंने कट कर दिया है, एकदम राउंड शेप में गला कटवाई है, कहीं से भी कोई छोटा बड़ा नहीं है, बिल्कुल इस तरीके से। दोस्तों जो वीडियो थी स्पेशल बिगनर्स के लिए थी। बिगनर्स को कई बार होता है क्या प्रॉब्लम होती है राउंड शेप देने में, तो आप इसी जगह इस्तेमाल कर सकते हो, कटोरी ले सकते हो, प्लेट ले सकते हो और इस तरीके से राउंड शेप दे सकते हो। इससे होता क्या गले की शेप एकदम प्रॉपर आती है। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। यदि हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की वीडियो सिलाई से संबंधित मैं मेरे चैनल पर लाता रहता हूँ। अब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.